MPV गाड़ियों की डिमांड भारत में हमेशा से रही है और जब Toyota Innova, Mahindra Marazzo, Maruti Ertiga और रेनो ट्राइबर जैसी गाड़ियों की एंट्री हुई, तब तो इस सेगमेंट ने मानो रफ्तार पकड़ लिया हो। ऐसे में Hyundai मोटर इंडिया भी मैदान पर उतरने वाली है। जी हाँ दोस्तों, कंपनी एक नई MPV पर काम कर रही है, ऐसा न्यूज़ सुनने को आ रहा है। साथ ही जानकारियाँ भी सामने आ रही। कैसी होगी नई MPV, इस बार Hyundai की तरफ़ से क्या चमक देखने को मिलेगा, ये सभी डिटेल्स पता करते हैं। पर उसके पहले ऐसे ही नई नई गाड़ियों की खबरें सबसे पहले जानने के लिए हमारे चैनल N Hindi को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को दबा दें, वरना नोटिफिकेशन छूट जाएँगे। बात करें MPV सेगमेंट की नई मॉडल Hyundai Hexa Space की, तो बीते ऑटो एक्सपो में इसके कॉन्सेप्ट मॉडल से दो चार करवाया गया था। हालाँकि तभी इसके लॉन्चिंग से जुड़ी कोई भी न्यूज़ लीक नहीं हुई, लेकिन हाल ही में कदम रखने वाली Maruti Suzuki XL six, Renault Triber और महिंद्रा मराजो के चलते MPV सेगमेंट पर लाइमलाइट की पूरी रोशनी गिरते हुए देख Hyundai ने अपना फैसला बदल लिया और जल्द से जल्द इस पर काम करने का योजना बना ली। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो ये नई MPV कंपनी की मशहूर मॉडल Hyundai वेन्यू वाले इंजन के साथ पेश होगी, जबकि वेन्यू पेट्रोल और डीजल दोनों वेरिएंट में आती हैं। एक है 1.0 लीटर वाली टर्बो पेट्रोल, दूसरा 1.2 लीटर वाली पेट्रोल और तीसरा 1.2 लीटर वाली डीजल। बात करें लॉन्चिंग की, तो अगर प्रोडक्शन का काम जोरों शोरों से होता है, कंपनी इसे साल के अंत तक लॉन्च कर सकती है, वरना MPV हेक्सा स्पेस 2021 में रिलीज होगी। यहाँ बता दें, फ़िलहाल कोई ऑफिशियल न्यूज़ हाथ नहीं लगी है। रही बात कीमत की, तो इसकी प्राइस मारुति अर्टिगा से भी कम होने वाली है। सिर्फ फाइव लाख फिफ्टी थाउज़ेंड में हेक्सा स्पेस को आप खरीद पाओगे। Hyundai ने हमेशा से ही भारतीय ग्राहकों के पसंद नापसंद को सराहा है और उसके हिसाब से मॉडल लॉन्च भी किया है। नई MPV हेक्सा स्पेस भी ग्राहकों की चाहत और जरूरतों का ख्याल रखेगी, ऐसी उम्मीद लगा ही सकते हैं। खैर, अभी तो और भी जानकारी मिलना बाकी है, पर लेटेस्ट अपडेट्स के मुताबिक मारुति अर्टिगा और रेनो ट्राइबर ये दो सबसे बड़े राइवल्स होंगे। आपकी क्या राय है नई MPV हेक्सा स्पेस को लेकर, हमें कमेंट करके बताइए। साथ ही वीडियो को लाइक करिए और शेयर करना मत भूलिए। Thank you.